सो गाइस फाइनली 16 घंटों की मेहनत के बाद हमारा जो वर्ल्ड का बिगेस्ट COBLESTONE FARM है, जिससे कि हमें छः लाख पचास हज़ार COBLESTONE पर आवर मिलने वाला है, वो बन के रेडी हो चुका है। अब इससे पहले मैं आपको दिखाऊं यार जरूर वीडियो को लाइक कर देना, इसमें काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगी है, और चैनल पर नहीं हो तो यार सब्सक्राइब करके उस बेल के आइकन को जरूर से ऑल पे कर देना। सो क्या आप सभी रेडी हो? So three two one. Hello guys, so यार वेलकम बैक एंड भाई आ चुका हूं मैं फिर से एक और न्यू वीडियो लेकर। एंड गाइस आज के इस वाले माइनक्राफ्ट सर्वाइवल सीरीज के पार्ट में हम बनाने वाले हैं वर्ल्ड बिगेस्ट COBLESTONE FARM. और भाई साहब आज का जो हम फार्म बनाने वाले हैं ना COBLESTONE का, वो इतना ज़्यादा सिंपल और मतलब इतना ज़्यादा आसान होने वाला है ना कि आप देख के बोलोगे भाई ये तो यार हम भी कर सकते हैं, मतलब कि बहुत ही ज़्यादा ईजी। और यार मतलब हम जो आज इस वाले वीडियो में मेथड यूज़ करने वाले हैं ना वर्ल्ड का बिगेस्ट COBLESTONE FARM यूज करने का, मतलब कि वो जो मेथड है वो सेम आप भी अप्लाई करके हमसे भी बड़ा COBLESTONE FARM बना सकते हो और इतना ज़्यादा इजी है ना, मतलब आप देख के बोलोगे भाई यार इतना इजी। खैर गाइज अगर आपको याद हो तो लास्ट वाले माइनक्राफ्ट सर्वाइवल सीरीज के पार्ट में हमने क्या किया यार, ये वाला स्लाइम फार्म बनाया था और ये स्लाइम फार्म भाई क्या ही काम कर रहा है। और लास्ट वाली वीडियो में यार काफी ज्यादा कमेंट्स ये भी आए थे कि भाई इतनी ज्यादा स्लाइम्स का आप करोगे क्या, तो उसका आंसर आपको अभी मिल जाएगा कि इतनी ज्यादा स्लाइम का हम करने क्या वाले हैं। और सबसे बड़ी बात, ये जो डिजाइन है ये आपको पूरे यूट्यूब पे कहीं देखने को नहीं मिलेगा, मतलब ये हमारा खुद का डिजाइन है। खैर गाइज अब मैं आपको बता दूं कि हम जो COBLESTONE FARM बनाने वाले हैं उसमें हमें कितना COBLESTONE मिलने वाला है। एक मिनट में हमको एक फार्म से मिलने वाला है चार स्टैक COBLESTONE के, मतलब कि दो सौ छप्पन COBLESTONE. और वहीं वैसे वैसे हमने अभी मतलब अभी फिलहाल की बात करें, बनाने से पहले हमको ऐसा लग रहा है कि चालीस से बयालीस के करीब फार्म हम बनाने वाले हैं, जिससे हमें मिलेंगे दस हजार सात सौ बावन COBLESTONE पर मिनट। एंड एक घंटे की बात करें तो छह लाख पैंतालीस हजार एक सौ बीस COBLESTONE पर आवर। तो भाई साहब इतना बड़ा अभी तक किसी ने नहीं बनाया। मैंने यूट्यूब पे चेक किया था तो यूट्यूब पे जो मतलब कि सबसे बड़ा जिसने बना रखा है उसका रिकॉर्ड है एक लाख बीस हजार COBLESTONE पर आवर का। लेकिन आज जो हम बनाने वाले हैं उससे हमें मिलने वाले हैं छह लाख पैंतालीस हजार एक सौ बीस COBLESTONE पर आवर, मतलब कि सीधा सीधा देखा जाए तो छह गुना ज्यादा भाई साहब। सो गाइज आज की ये वाली वीडियो काफी ज्यादा अमेजिंग होने वाली है। तो भाई जिसने भी अभी तक वीडियो को लाइक नहीं करा गाइस यार देखो जल्दी से लाइक कर दिया करो, मतलब बहुत ज्यादा मेहनत करते हैं यार हम ऐसे फार्म्स के लिए, तो लाइक कर दिया करो। और चैनल पे पहली बार आ रहे हो तो यार देखो सब्सक्राइब तो करना ही, लेकिन जब हम अपना COBLESTONE FARM बना लेंगे पूरा बन के तैयार हो जाएगा तब आप जल्दी से सब्सक्राइब कर देना, मतलब याद से कर देना सब्सक्राइब, क्योंकि यार हमारी ये माइनक्राफ्ट सर्वाइवल सीरीज बहुत ही ज्यादा धमाकेदार होने वाली है। अब बात करें कि यार हम जो अपना COBLESTONE FARM है ना वो कहाँ पे बनाने वाले हैं, क्योंकि गाइस देखो यहाँ पर कहीं तो आपको जगह नहीं दिख रही होगी कि हम मतलब अपना COBLESTONE FARM कहाँ बनाएंगे। तो हमने डिसाइड किया कि हम जो अपना COBLESTONE FARM बनाने वाले हैं ना वो जस्ट अपने वीट फार्म के साइड में बनाएंगे। और यहाँ पे ये देखो चंक्स रेंडर नहीं हो रहे भाई साहब, क्या ही करूँ भाई, छोटे मोटे ग्लिचेस। खैर गाइस अब देखो यहाँ पर हमने इसलिए नहीं बनाया, मतलब हमने पहले सोचा कि हम जस्ट अपने वीट फार्म के साइड में COBLESTONE FARM बनाएंगे, लेकिन तभी हमारे दिमाग में आया कि हम अभी अपने वीट फार्म को और भी ज़्यादा बड़ा करने वाले हैं। तो इसलिए हमने डिसाइड करा कि हम जो अपना COBLESTONE FARM है ना वो अपने वर्ल्ड के यहाँ पे बनाएंगे। तो मैं जल्दी से यार आपको दिखा देता हूँ। सो फाइनली गाइज ऑलमोस्ट हम पहुंच गए हैं और ये रहा भाई साहब यहाँ पर यार हमने इतनी सारी जगह पे मतलब डर्ट वगैरह हटाई है, COBLESTONE वगैरह हटाए, मतलब ये सब हटाने में भाई साहब हालत टाइट हो गई हमारी। खैर फिलहाल की बात करें तो यार अभी भी भाई साहब थोड़ी सी जगह बच चुकी है और होमांस भाई जब से लगा हुआ है, मतलब मैं इंट्रो रिकॉर्ड कर रहा था और होमांस इसको हटा रहा था। खैर फिलहाल की बात करें तो देखो यार हमको ना इस मतलब थोड़ी सी जगह पर बस ये डर्ट एंड COBLESTONE बचे हैं, तो इनको हटाना है। एंड इसके बाद ये जो पूरी मतलब जगह है ना यहाँ पर हम बनाने वाले हैं अपना COBLESTONE FARM. मतलब आप सोच भी नहीं सकते भाई इतना ज्यादा बड़ा बनाने वाले हैं। खैर फिलहाल की बात करते हैं, देखो मैं होमांस की मदद कर देता हूँ इसको हटवाने में। सो फाइनली गाइज यहाँ पर यार हमने इन सबको हटा दिया है और अब हो चुकी है यार अपनी सारी जगह मतलब कि प्लेन। एंड भाई साहब इसको प्लेन करने में क्या ही मेहनत लगी है। खैर फिलहाल की बात करें तो यार देखो अब जो हम अपना COBLESTONE FARM बनाने वाले हैं उसके लिए हमको जो जो सामान चाहिए वो मैं आपको दिखा देता हूँ पहले। खैर गाइज अब देखो फर्स्ट जो चेस्ट है इसमें हमने रखे स्लाइम ब्लॉक इतने सारे। अब आप इससे पहले ये बोलो कि भाई इतने सारे स्लाइम ब्लॉक कहाँ से आए, तो पिछली वीडियो में तो यार अपना अनलिमिटेड स्लाइम फार्म बनाया और इसलिए बनाया भाई क्योंकि यार हमको पता था कि हमें जो हम जो COBLESTONE FARM बनाने वाले हैं उसमें हमें बहुत ही सारी स्लाइम चाहिए, तो that's why यहाँ पर हमने पहले स्लाइम फार्म बनाया। अब इस वाले वीडियो में हम बनाएंगे COBLESTONE FARM. खैर इसके बाद हमें चाहिए स्मूथ स्टोन। अब देखो स्टोन तो हमारे पास इतनी भरमार है, इतनी भरमार है कि क्या ही बोलूँ। खैर फिर भी यार हम COBLESTONE FARM बना रहे हैं क्योंकि आगे हम जो भी चीज़ें बनाएंगे ना उनमें यार स्टोन की जरूरत तो पड़ती पड़ती है। खैर इस वाली चेस्ट में यार अपने red stone repeater, red stone, sticky piston, piston, oak fence and भाई डिटेक्टर रेल। खैर अब इसके बाद इस वाली चेस्ट में अपनी बकेट। अब इतनी सारी बकेट हमने क्यों रखे हैं ये आप सोच रहे होंगे, खैर वो मैं आपको ही बता दूंगा। खैर इस वाली चेस्ट में भी अपना स्मूथ स्टोन। खैर फिलहाल की बात करें तो देखो फर्स्ट जो मतलब काम है ना हमें जो करना है वो ये है कि हमारे पास ऑलमोस्ट सारी चीज़ें हैं, लेकिन अभी भी COBLESTONE बनाने के लिए हमारे पास दो चीज़ें हैं। पहला ये कि यार हमारे पास लावा नहीं है, मतलब COBLESTONE FARM बनाने के लिए हमको बहुत ही सारा लावा चाहिए। तो मैं यहाँ पर सबसे पहले थोड़ी बकेट्स ले लेता हूँ एंड इसके बाद अब हमको जाना है नेदर और नेदर से लाना पड़ेगा लावा। एंड इसके बाद हमको चाहिए डेड कोरल, मतलब उसके बिना तो COBLESTONE FARM जो मतलब हम टीएनटी डुप्लीकेटर बनाते हैं वो चलेगा ही नहीं। तो डेड कोरल ढूंढने के लिए भी अभी हमको जाना पड़ेगा मतलब ओशियन वगैरह के पास, तो वो ओशियन वगैरह के पास ही मिलता है, तो उसको ढूंढने में भी काफ़ी ज़्यादा टाइम लगने वाला है। खैर फिलहाल की बात करें तो हम जल्दी से चलते हैं नेदर और नेदर से लेके आ जाते हैं अपना लावा। हो तुम जमीन पे सोए हो, अबे ये क्या है, तुम पता है जमीन में सो रखे मेरे में। <laughs> ओ भाई <laughs> भाई तुम वीडियो में देख रहे हो कितना ज़्यादा भाई अजीब फनी सा लग रहा है। तुम यहाँ पे सो रखे थे इस जगह पे पत्थरों पे। <laughs> वो मेरा घोड़ा कहाँ गया वो रहा। चलो तो नेदर चलते हैं अब। सो, चलो गाइज अब चलते हैं यार हम नेदर अपने घोड़ों को लेके। अब देखो इस वाली वीडियो में ना घोड़ों का भाई काफ़ी ज़्यादा काम है, क्योंकि इनकी मदद से यार हम डेड कोरल भी ढूंढने जाएंगे। मतलब वो यार हमको ज़्यादा ही ढूंढना पड़ेगा, वो मिल तो जाता है मतलब नॉर्मली, लेकिन फिर भी ढूंढना तो पड़ेगा ही। तो इसलिए यार घोड़े बहुत ज़्यादा काम आएंगे। खैर फिलहाल की बात करें तो हमको जाना है अभी नेदर, और इनको यहाँ छोड़ देते हैं। मैं इनको, मैं तो अपने वाले को इसमें बांध देता हूँ। सो, चलो गाइज यहाँ से यार जितना लावा हो सकता है उतना लावा लेके चलते हैं। सो, ये भाई साहब, अरे शिट, दो थोड़ा लावा तो मैंने गिरा दिया भाई साहब, ये तो फुल हो गया है। तो गोल्ड नगेट्स वगैरह गिरा देता हूँ और, और लावा लेके। सो, फिलहाल की बात करें तो यार हम आ चुके हैं घर और अब फटाक से चलते हैं। हमारे मेरा घोड़ा नहीं लेने का यार, ये इसकी लीड यहीं गिरी रह जाएगी। चलो कोई नहीं, आ जाओ। तुमने अपना घोड़ा जा रखा था, ये कौन है? अच्छा सीप है, मेरे को लगा एक और डॉग आ गया। खैर फिलहाल की बात करें तो यार हम नेदर जाकर भाई साहब बाल्टी भर भर के लावा ले आए हैं। मतलब वहाँ पे पिगलिन्स भी सोच रहे होंगे भाई इतने लावा का करेंगे क्या ये। खैर गाइस अभी फिलहाल की बात करें तो यार हम जल्दी से चलते हैं और ये जितना भी लावा हम लेकर आए ना इसको भाई साहब चेस्ट में डाल देते हैं। सो फाइनली गाइस यहाँ पर यार अपने पास जितना भी लावा है मैं इस वाली चेस्ट में डाल देता हूँ। एंड सो भाई साहब यहाँ पर हो चुका है बाल्टी भर के। इसके बाद यार इतने लावा से काम हो तो जाना चाहिए, और नहीं भी होगा ना तो हम मतलब वापस से नेदर जाके लावा ले आएंगे। खैर गाइस अब देखो लावा तो हम ले आए हैं, अब नेक्स्ट जो चीज़ हमको चाहिए वो चाहिए डेड कोरल। तो यार अब हमको डेड कोरल ढूंढने जाना पड़ेगा। सोमांस तुम भी जल्दी से लावा रख दो और चलते हैं फिर डेड कोरल ढूंढने। सो गाइस अब चलते हैं यार डेड कोरल ढूंढने, और जैसे हमको डेड कोरल मिलता है तो भाई साहब मैं मिलता हूँ आप सभी को। मिल गया क्या?
हम्म।
मेरे को तो नहीं दिख रहा, कहाँ?
सामने कोरल दिख रहे हैं पानी में, ब्लू कलर के।
नहीं मेरे में नहीं दिख रहा।
इधर इधर मैं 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 जिस साइड जा रहा हूँ
ठीक है मैं आता हूँ तुम्हारे पीछे।
दिखे?
अच्छा हाँ ये रे ये रे ये रे ये रे, दिख गए दिख गए दिख गए दिख गए। सो फाइनली गाइज हमको मिल चुके हैं डेड कोरल। सो हमारे तुम ले लो जितने भी हैं यहाँ पे। ये रे, और मैं ऊपर सांस लेकर आया। मैं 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 ऊपर कलेक्ट कर रहा हूँ, तुम ऊपर भेज, मतलब अगर तुमसे छूट जाता है तो मैं ले लूँगा, टेंशन मत लो, तोड़ते रहो बस तुम।
ठीक।
तोड़ते रहो जितना भाई कोरल ले लेके जा सकते हो उतने कोरल लेके चलो। तो भाई हमको यार यहाँ पर जितने भी कोरल चाहिए थे हमने मतलब जितने कोरल ले सकते थे ना भाई उतने कोरल ले लिए हैं। और फिलहाल की बात करें तो हमारे पास एक स्टैक से ज़्यादा कोरल हो चुके हैं। अब इसके बाद देखो जब भी आपको मतलब ऐसे कोरल वगैरह चाहिए हो ना तो ये जो जगह है ये भाई साहब ऊपर से दिख जाती है, मतलब थोड़े चमकीले से पत्थर लगे रहते हैं यहाँ पे, तो ये मतलब अलग से दिख जाएगी। और सबसे बड़ी बात भाई साहब यहाँ पर मैं जो चीज़ भूल गया आप ये मत भूलना, मतलब इनको तोड़ने के लिए आपको चाहिए सिल्क टच वाली पिकेक्स, तभी आप इसको तोड़ पाओगे, मतलब सिल्क टच होगा तभी आप इसको ले पाओगे, वरना नहीं ले पाओगे। तो अगर आप कभी भी डेड कोरल ढूंढने निकलो, मतलब कोरल ढूंढने निकलो, तो ज़रूर से अपनी पिकेक्स में सिल्क टच लगा के आना। खैर फिलहाल की बात करें तो रात हो चुकी है और यार अब हमको वापस से अपने घर जाना है, मतलब बस यार हम घर का रास्ता ना भूल जाए। खैर फिलहाल की बात करें तो भूल भी गए तो मैं आपको बता दूंगा, तो हम जल्दी से पहुंचते हैं घर। तो भाई अभी हुआ क्या कि जस्ट यार मैं थोड़ी देर के लिए एएफके हुआ था, मतलब मेरे को कुछ काम आ गया था, तो मैं अपने प्लेयर को जस्ट रैंडमली खड़ा करके यहाँ पे और वो काम करने गया और मैं वापस आया। तो मैंने देखा कि ये जो चेस्ट है ये सामने की तरफ थी, तो इधर कैसे आ गई, और जो सारा सामान है वो भी इधर उधर हो रखा है। मतलब हमने तो सारा सामान मतलब कि स्लाइम एक चेस्ट में थी, रिपीटर और ये सब सारी चीज़ें एक चेस्ट में थी, तो ऐसे इधर उधर कैसे हो गया। तो मैंने ओमान से पूछा तो ओमान से बोला कि जब तुम एएफके खड़े हुए तो एक क्रीपर तुम्हारे पास आया और वो फट गया। मैंने बोला भाई साहब मतलब ये क्रीपर ऐसे टाइम पे ही क्यों आते हैं। खैर गाइस अब देखो यार हम क्या है कि अब फाइनली अपना जो COBLESTONE FARM बनाने वाले हैं उसका काम स्टार्ट कर सकते हैं। सो COBLESTONE FARM बनाने के लिए सबसे पहले तो देखो मैं सोर्ड और एक्स जो है अपनी साइड में रख देता हूँ। मेरे को जरूरत पड़ने वाली है पिकेक्स एंड ब्रेड की। एंड इसके बाद देखो सबसे पहली चीज़ जो हमें चाहिए वो चाहिए स्मूथ स्टोन। तो स्मूथ स्टोन के मैं कम से कम तीन स्टैक ले लेता हूँ। एंड इसके बाद हमको चाहिए दो बकेट पानी एंड आठ बकेट लावा। तो मैं यहाँ पे चार बकेट यहाँ पे ले लेता हूँ। और लावा किस में रख दिया भाई, सारा सामान इधर उधर चला गया क्रीपर के चक्कर में। ठीक है गाइस, तो यहाँ पर मैंने ले लिया चार बकेट लावा। तो पानी, तो पानी पानी पानी, हाँ यहाँ से मैं पानी भर लेता हूँ। सो ये मैं ले लेता हूँ पानी। सो गाइज यहाँ पर मैंने ले लिया दो बकेट पानी। एंड इसके बाद हमें चाहिए red stone and red stone के बाद चाहिए हमें एक कॉम्पिटिटर। एक चलो बत्तीस का एक आ रहा है तो सोलह ले लेता हूँ, चलो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। रेड स्टोन मैंने ले लिया, रेड हाँ, और हमें चाहिए पिस्टन, पिस्टन ले लेता हूँ and repeater, red stone repeater ये रहा। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने 16 रेड स्टोन रिपीटर ले लिए हैं। सो अब इतने में काम हो जाना चाहिए, और कुछ होगा तो मैं नीचे आ जाऊंगा वापस से लेने। सो फिलहाल की बात करें तो देखो मेरे पास है तीन स्टैक स्मूथ स्टोन के, आठ बकेट लावा, दो बकेट पानी एंड एक स्टैक रेड स्टोन डस्ट का एंड सोलह red stone competitor, piston and red stone repeater. So finally guys अब देखो यार हम जो अपना COBLESTONE FARM बनाने वाले हैं, हमने फिलहाल डिसाइड करा है कि हम एक चंक पे एक COBLESTONE का FARM बनाएंगे। तो एक चंक ये रहा, तो फाइनली जो इसका सेंटर होना चाहिए, एक बार मैं इसका सेंटर देख लेता हूँ क्योंकि मैंने यहाँ पे पहले गिन लिए थे। तो यहाँ से सबसे पहले आपको क्या करना है कि ये जो अपनी ज़मीन है ना, इसे चार ब्लॉक ऊपर आ जाना है। सो सबसे पहले हम ज़मीन से चार ब्लॉक ऊपर आ जाते हैं, तो एक दो तीन चार। अब चार ब्लॉक ऊपर आने के बाद आपको चार ब्लॉक ही राइट में जाना है, चार ब्लॉक ही लेफ्ट में जाना है। सो यहाँ पर एक दो तीन और चार, एंड then इसके बाद आपको आ जाना है इधर दो तीन चार। एंड गाइज इसके बाद अब आपको क्या है कि यार इसकी वॉल बना देनी है। सो सिंपली गाइज यहाँ से क्या है कि आपको यहाँ से आठ ब्लॉक ऊपर तक वॉल बनानी है और इसको चारों तरफ से घेर देना है। सो दो तीन चार पाँच छः सात आठ। सेम गाइज आपको इधर भी करना है आठ। एंड आठ ब्लॉक ऊपर आने के बाद आपको क्या करना है, अब इसको चारों तरफ से ऊपर तक मतलब फिल कर देना है। सो यहाँ पर मैं एक वॉल बना देता हूँ और इसको जल्दी जल्दी फिल कर देता हूँ। क्या है कि भाई दोनों तरफ चार ब्लॉक रखने सेंटर से। देखो ये है सेंटर, एक दो तीन चार, ठीक है। और सिंपली ऐसे एक दो तीन चार, और फिर दोनों तरफ से चौथी वॉल से, मतलब कि इस साइड से भी चौथी वॉल से, इस साइड से भी चौथी वॉल से आपको एक ऊपर तक वॉल ले जानी है। एंड सेंटर वाले ब्लॉक को छोड़ के आपको दोनों तरफ से वॉल खड़ी करके, मतलब बीच में एक ब्लॉक का गैप होना चाहिए और दोनों तरफ से वॉल खड़ी कर देनी है। सो फिलहाल की बात करें तो देखो ऊपर आ चुका हूं मैं, तो अंदर से देखने में कुछ इस तरीके का लगेगा। अब इसके बाद सिंपली आपको क्या करना है कि एक ब्लॉक इधर लगा देना है, एक ब्लॉक इधर लगा देना है, मतलब कि दूसरे ब्लॉक पे। एंड इसके जस्ट ऊपर हम पानी डालेंगे, लेकिन अभी नहीं। अब इसके बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पे, यहाँ पे तो हम पानी डालेंगे, तो एक ब्लॉक छोड़ के यहाँ पे एक स्टोन लगाना है एंड यहाँ पे एक स्टोन लगाना है। एंड सिंपली गाइज अब इसके बाद आपको क्या करना है कि दोनों तरफ एक वॉल खींच देनी है, ऐसे करके कुछ इस तरीके से। एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ, ये वाली देखो, ये वाली वॉल हमें ऐसे नीचे तक लेके जानी है। सो यहाँ पर मैं एक और स्टोन लगा देता हूँ कुछ इस तरीके से। सो इसी तरीके से गाइज आपको क्या है कि एक लाइन खींच देनी है ऊपर से नीचे तक। सो गाइज लाइन खींचने के बाद अब आपको क्या करना है, अब आपको वापस से भाई साहब ऊपर चले जाना है। अब ऊपर आने के बाद अब इसके बाद क्या है कि यार आपको नेक्स्ट काम करना है जो कि है पिस्टन लगाना। अब पिस्टन लगाने के लिए आपको सिंपली क्या करना है, अब इसके ठीक आगे वाली लाइन को तोड़ देना है कुछ इस तरीके से। तो मैं तोड़ के एक बार नीचे ले जाता हूँ क्योंकि इसी जगह पे हमको पिस्टन लगाने हैं। और भाई साहब मैं कुछ ज़्यादा ही नीचे आ गया, खैर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, मैं वापस से ऊपर चला जाता हूँ। सो यहाँ से आपको पिस्टन लगाने स्टार्ट करना है। अब पिस्टन लगाने के लिए आपको सिंपली ऐसे करना है एंड then इसके बाद एक स्टोन लगा देना है। अब उसके बाद यहाँ पे पिस्टन लगाना है, फिर स्टोन लगा देना है, फिर ऐसे पिस्टन लगाना है, फिर स्टोन लगा देना है, फिर पिस्टन लगाना है, फिर स्टोन लगाना है। सेम ऐसा आपको हर ब्लॉक पे करना है, तो मैं जल्दी से कर लेता हूँ। सो गाइस यहाँ पे यार मैंने हर ब्लॉक पे पिस्टन लगा दिया है एंड सेम चीज आपको अब इस वाली लाइन में भी करनी है। तो सबसे पहले मैं नीचे चला जाता हूँ, ठीक है गाइज। अब इसके बाद देखो आपको क्या करना है, अब आपको हर ब्लॉक पे, मतलब कि जो सेंटर वाली लाइन है इसके हर ब्लॉक पे लावा डालना है। तो मैं जितने भी लावा की बकेट है ना वो सबसे पहले तो यार नीचे वाली लाइन में रख लेता हूँ। एंड इसके बाद मैं क्या करूँगा कि एक लाइन में रखूँगा अपने स्टोन और एक में पिकैक्स। सो सबसे पहले मैं चलता हूँ नीचे एंड सिंपली अब आपको क्या करना है, अब आपको सबसे पहले तो ये वाला ब्लॉक तोड़ना है, ऊपर आ जाना है और अब सबसे पहले यहाँ पे लावा गिराना है एंड then इसके बाद आपको दूसरे ब्लॉक पे लावा डालना है और यहाँ पे लगा देना है स्टोन एंड इसके बाद आपको ऊपर आना है और ऊपर आ सकते हो, मतलब कि कुल मिला के आपको हर ब्लॉक पे लावा डालना है। सो मैं जल्दी जल्दी यहाँ पे लावा डाल देता हूँ। एंड गाइस सबसे बड़ी बात, आपको लावा डालने के बाद इसको वापस से मतलब कि यहाँ पे एक लाइन बनाते जाना है, वरना आप यार लावा से ही जल जाओगे। यहाँ पे लावा डाल देना है। एंड गाइस सिंपली गाइस आपको इस तरीके से पर ब्लॉक में लावा डाल के इसको ऊपर तक फिल कर देना है। एंड then इसके बाद आपको क्या करना है, अब दोनों तरफ आपको पानी डाल देना है। कुछ इस तरीके से मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आपको डालना है पानी एंड इधर भी आपको डाल देना पानी। अब पानी डालने के बाद आपको एक तरफ के स्टोन तोड़ने पड़ेंगे, तो, तो आप ईजिली यार पानी के थ्रू मतलब कि स्टोन तोड़ सकते हो। तो मैं जल्दी जल्दी स्टोन तोड़ देता हूँ। सो यहाँ पे देख सकते हो बस एक आखिरी स्टोन रह गया और इसको मैंने तोड़ दिया। अब स्टोन तोड़ने के बाद आपको वापस से ऊपर आना है एंड then इसके बाद आपको करना है, अब जो अपना मेन काम है वो है वायरिंग का। सो अब आपको वायरिंग करनी है कुछ इस तरीके से। सबसे पहले मैं तो ये तीनों लाइन तोड़ देता हूँ जिससे के जिसके थ्रू मतलब मैं ऊपर आया था। सो, फिलहाल की बात करते हो यार, यहाँ पर मैं दो होपर के स्टैक बना के ले आया हूँ और इतने मतलब बहुत होंगे और ज़रूरत पड़ेगी तो हम वापस से जाके ले आएंगे। हमन तुम्हारे लिए मैं सबसे इधर वाली चेस्ट में होपर रख रहा हूँ, तुम्हें चाहिए होंगे तो ठीक है। ये बत्तीस चौ अच्छा हाँ ये रखे तो थे, मैंने देखे नहीं, चलो कोई नहीं। अब इसके बाद क्या है कि हमको क्या है वायरिंग करनी है। अब वायरिंग करने के लिए आपको सिंपली सबसे पहले इधर से ऊपर आ जाना है। अब ऊपर आने के बाद आपको यहाँ पे एक ब्लॉक लगाना है, इस पिस्टन के आगे लगाना है, इस यहाँ पे लगाना है एंड then इसके बाद आपको यहाँ से एक रोटेशन देनी है एंड साथ साथ आपको मतलब कि यहाँ पे रेड स्टोन भी डालते हुए आना है। अब इसके बाद आपको ऐसे मुड़ना है, फिर आपको यहाँ पे रेड स्टोन डालते रहना है एंड then इसके बाद आपको ये तोड़ देना है जिससे आप ऊपर आए थे। अब इसके बाद आपको यहाँ पे फिर से स्टोन लगाना है, यहाँ पे फिर से स्टोन लगाना है, जहाँ पर आपको डालना है रेड स्टोन और रिपीटर जो है उसका मुंह इस तरफ होना चाहिए, मतलब दोनों जो है इस तरफ होने चाहिए। एंड then इसके बाद आपको फिर से रेड स्टोन डालना है, यहाँ पे रेड स्टोन डालना है एंड अब यहाँ पे आपको मुड़ना है। अब यहाँ पर इसके बाद आप देख सकते हो कि वायरिंग जो है यहाँ से कट हो रही है, तो एक ब्लॉक अगेन ऊपर आना है, फिर यहाँ पे एक स्टोन लगाना है, फिर यहाँ पे स्टोन लगाना है, फिर यहाँ पे स्टोन लगाना है, यहाँ पे लगाना है एंड then इसके बाद आपको रेड स्टोन भी डालते रहना है, मतलब साथ ही साथ, वरना बाद में नहीं डाल पाओगे क्योंकि एक एक ब्लॉक का गैप बचता है जिसमें से आपको फिर ब्लॉक तोड़ के वापस से वायरिंग करनी पड़ेगी। सो वायरिंग के लिए ब्लॉक तोड़े, इससे बढ़िया भाई लगे हाथ ही मतलब कि ब्लॉक रेड स्टोन लगाते रहो। सो अब किस इसके बाद आपको स्टोन लगाते रहना है एंड रेड स्टोन गिराते रहना है और इसका मुंह इधर ही रखना है आपको एंड फिर से आपको स्टोन डालना है अगेन एंड इसके बाद यहाँ से एक ब्लॉक ऊपर, फिर यहाँ पे स्टोन लगाया, एक ब्लॉक ऊपर एंड यहाँ पर कुछ इस तरीके से, और देखते रहना है कि कहीं से वायरिंग कट तो नहीं हो रही है। सो गाइज अब इसके बाद यहाँ पर आपको फिर से अगेन रेड स्टोन डालना है ऐसे एंड वायरिंग के लिए।
और सबसे बड़ी बात जो है ना गाइज, कभी भी पिस्टन के आगे रिपीटर को मत लगाना, वरना उसके आगे वाला जो पिस्टन है वो काम नहीं करेगा, इस बात का ध्यान रखना आप। अब इसके बाद फिर से मैं अगेन स्टोन लगाता हूँ, यहाँ पे स्टोन लगाया, यहाँ पे स्टोन लगाया, यहाँ पे स्टोन लगाया। अब देखो आगे वायरिंग, आगे वाली जो वायरिंग है वो कट होगी, इसलिए मैं यहीं से एक ब्लॉक ऊपर चला जाता हूँ। एंड then इसके बाद आपको इधर आना है, इधर आना है। अब देखो यहाँ वाली वायरिंग जो है वो कट हो रही है, तो मैं इस वाले ब्लॉक को तोड़ दूंगा और यहीं से एक ब्लॉक अगेन ऊपर चला जाऊंगा। एंड इसके बाद आपको क्या है कि रेड स्टोन डालते रहना है। सो यहाँ पर मैं एक रिपीटर लगा देता हूँ इस वाले रेड स्टोन की जगह, और रेड, इसका मुँह इधर को होना चाहिए। सो मैं इसको एक बार तोड़ देता हूँ। एंड then इसके बाद आपको आना है इधर एंड रेड स्टोन पर डाल, रिपीटर को लगा देना है ऐसे। अब इसके बाद आप इस वाले स्टोन को तोड़ सकते हो। एंड इसके बाद आपको अगेन यहाँ पे रेड स्टोन डालना है। एंड then इसके बाद आपको यहाँ पे भी रेड स्टोन डालना है, यहाँ पे भी रेड स्टोन डालना है। सो यहाँ पर मैं फिर से अगेन स्टोन लगाता हूँ और ये वाली वायरिंग को लगता है मैंने फिर से कट कर दिया, नहीं इस बार नहीं करा। सो अब इसके बाद आपको सिंपली बस आगे आते रहना है, आते रहना है, आते रहना है। और ये गाइज आप इसके पहुंच जाओगे जब बगल में, तो आपको यहाँ पर स्टोन लगा देना है। एंड then इसके बाद आपको रेड स्टोन डाल देना है फिर से अगेन। सो यहाँ पर मैं एक रेड स्टोन डाल देता हूँ और रिपीटर हम लगा देते हैं यहाँ पे। सो यहाँ पर हमने कर दिया वायरिंग। अब इसके बाद क्या है, सिंपली गाइज आपको यहाँ से एक ब्लॉक ऊपर आ जाना है। सो मैं एक ब्लॉक ऊपर आ जाता हूँ एंड यहाँ पे अब आपको बना देना है वायरिंग का सिस्टम, जिससे कि ये मतलब चले। तो यहाँ पर मैं एक प्लेटफॉर्म बना देता हूँ जल्दी से। तो देखो उसको करने के लिए सिंपली सबसे पहले आपको क्या करना है कि यहाँ पे एक होपर रखना है और इस वाले होपर को ऐसे कुछ इस तरीके से कनेक्ट करना है और इसके बाद इसको तोड़ना है। एंड then इसके बाद आपको इसको इससे कनेक्ट कर देना है। एंड इसके बाद यहाँ पर आपको रखना है red stone competitor comparator. So guys अब यार फाइनली हम इसको एक्टिवेट करना है। तो एक्टिवेट करने के लिए आपको कुछ नहीं करना, बस इसके अंदर एक सामान डालना है। तो सामान डाल देता हूँ मैं एक smooth stone. So finally guys यहाँ पे यार मैंने वायरिंग कर दिया। अब एक बार यार मैं आपको अच्छे से समझा देता हूँ। पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर दो होपर लगाने हैं, होपर को आपस में अटैच कर देना है। एंड then इसके बाद आपको यहाँ पे लगाना है red stone comparator. And comparator के जो दो ये है ना, ये पीछे की तरफ होने चाहिए और ये वाला आगे की तरफ। एंड इसके जस्ट आगे आपको लगाना है रेड स्टोन रिपीटर, जो कि मैंने नहीं लगाया था, तो that's why यहाँ पर ये एक्टिवेट नहीं हुआ था। एंड then इसके बाद आपको क्या करना है, इसके आगे रेड स्टोन लगा के सेम इस वाली वायरिंग को कनेक्ट कर देना है, जो वायरिंग हम नीचे से लेकर आए थे उससे। एंड इसके बाद आपको क्या करना है, होपर में एक आइटम डाल देना है, मतलब कि कुछ भी। यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैंने स्मूथ स्टोन डाल दिया है, मतलब एक ही डालना है आपको। एंड then जैसे आप इसमें डालोगे तो ये हो जाएगा एक्टिवेट। अब देखो जैसे मैं यहाँ पे इसकी वायरिंग जोड़ूंगा, भाई साहब ये जो अपना COBBLESTONE FARM है ये चलने लगेगा। सो यहाँ पर जैसे मैंने वायरिंग जोड़ी ये चलने लगा। सो एक बार मैं आपको नीचे से दिखा देता हूँ कि नीचे से देखने में कैसा लग रहा है। सो गाइस यहाँ पे यार मैंने थोड़ी देर वेट किया क्योंकि यार इसके अंदर से काफी ज्यादा आवाज आ रही है, तो यार आपको मेरी आवाज नहीं सुनाई देती। अब इसके बाद देखो नीचे से यार कुछ ये इस तरीके का लगेगा, मतलब कि अंदर से COBBLESTONE के बारह ब्लॉक निकल के आएंगे जो कि इस तरीके से रुक जाएंगे। अब आपको पता होगा कि जो पिस्टन है ना वो सिर्फ बारह ब्लॉक तक पुश कर पाता है, उससे ज्यादा नहीं कर पाता। तो जब बारह ब्लॉक हो जाएंगे तो वो, जो ये COBLESTONE है ये अंदर से निकलना बंद हो जाएंगे। अब इसके बाद हमको सिंपली क्या करना है कि एक टीएनटी डुप्लीकेटर लगाना है इसके ऊपर। उससे क्या होगा कि जैसे ही टीएनटी डुप्लीकेटर हम लगाएंगे वहां से टीएनटी टूट टूट के गिरेगी एंड उससे क्या होगा कि जैसी वो टीएनटी COBLESTONE के ऊपर आके गिरती है तो ऑटोमेटिक COBLESTONE टूट के नीचे गिरते रहेंगे एंड नीचे हम बना देंगे कलेक्टिंग सिस्टम पानी के थ्रू एंड वो सारे मतलब कि आकर होपर के थ्रू चेस्ट में जाएंगे। सो वो चीज़ मैं आपको दिखा दूंगा। सिंपली यार अब हमको ना हर चंक में ऐसा COBLESTONE FARM बनाना है। अब इसको मेरे को बनाने में थोड़ा टाइम इसलिए लगा क्योंकि यार मेरे को लगे हाथ आपको समझाना भी था। अब अगर आपको कुछ भी ना समझ में आए तो कमेंट सेक्शन में मेरे को बता देना। अब सिंपली यार मैं जल्दी जल्दी सारे बना मतलब हर चंक में एक बना लेते हैं। अब अगर आप दो तीन बना लोगे ना तो आपका हाथ सेट हो जाएगा एंड then उसके बाद आप 10 से 12 मिनट में एक बना दोगे, ऐसा मतलब कि ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। और एक से आपको मिल जाएंगे एक मिनट के अंदर चार स्टैक के COBLESTONE एंड जैसे आपको चार स्टैक COBLESTONE के मिलते हैं तो आप अगेन दूसरा बना सकते हो, फिर दो से आपको एक मिनट में मिल जाएंगे आठ स्टैक, उससे तीसरा बना सकते हो एंड इसी तरीके से आप बहुत सारे बना सकते हो। लेकिन वैसे नॉर्मल पर्पज मतलब नॉर्मली जितने चाहिए होते हैं उतना तो यार दो से ही काम हो जाएगा, लेकिन फिर भी यार मतलब हमको बहुत ही ज़्यादा बनाने हैं तो हम बहुत सारे बनाएंगे। ये देखो क्रीपर अगेन आ गया। सो भाई साहब मतलब इसने तो भाई जीना हराम कर रखा है मेरा। सो इसको मारना पड़ेगा पहले तो, वरना ये अगेन वहां पे फटता तो सारा सामान चेस्ट से बाहर आ जाता। भाई रुको अभी नहीं फटना तुम्हें, तेरी ऐसी की तैसी, तेरी ऐसी की तैसी, इस बार नहीं फटने दूंगा। मतलब उस बार तो मैं एएफ के था तो ये सारी तबाही मचा के चला गया, लेकिन इस बार नहीं। खैर गाइस फिलहाल की बात करें तो यार हम जल्दी जल्दी अभी हर चंक में बनाने स्टार्ट करते हैं और तब तक के लिए आप टाइम लैप्स एंजॉय करो।
I think the girls with their nails done now. Girls with their
सो फाइनली गाइज यहाँ पे यार हमने एक लाइन को कंप्लीट कर दिया और एक लाइन में हमारे आए हैं सात फार्म। सो गाइज यहाँ पे यार देखो मैंने एक हल्की सी कैलकुलेशन करी है। अब एक फार्म से हमको एक मिनट में चार स्टैक COBLESTONE के मिलते हैं, तो यहाँ पर सात फार्म से हमको मिल जाते हैं टोटल 28 स्टैक। और अगर मैं 28 स्टैक को 60 से मल्टीप्लाई करूँ, क्योंकि एक घंटे में 60 मिनट होते हैं, तो एक घंटे में हमको मिलेंगे 1680 स्टैक COBLESTONE के, मतलब कि टोटल एक लाख सात हज़ार पाँच सौ बीस COBLESTONE पर घंटे। सो भाई साहब मतलब एक लाइन भी हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा है। और भाई साहब हम जो रिकॉर्ड है ना एक लाख बीस हज़ार पर आवर सल्कर क्राफ्ट का, उसके काफ़ी ज़्यादा क्लोज है। अब यार सेम हमको मतलब कि ऐसी ऐसी हम तीन लाइन बनाने वाले हैं और सोच सकते हो उसके बाद हमको भाई हमारे पास कितना ज़्यादा COBLESTONE होगा। अब मतलब ये एक फार्म बनाने में हमको सिर्फ पंद्रह पंद्रह मिनट लग रहे हैं एंड सेम यार पंद्रह मिनट पंद्रह पंद्रह मिनट में हमने इतने सारे बना दिए। अब इसके बाद हमको ये वाला चंक कंप्लीट करना है, मतलब हर चंक में हम एक बना रहे हैं। अब इस वाले चंक में क्या है कि ये वाला फार्म है, सो अब एक चंक बीच में गैप देके हमको क्या करना है, एक यहाँ पे बनाना है। सो गाइस जल्दी से हम फिर अब बनाना स्टार्ट करते हैं। सो फाइनली गाइस यहाँ पे यार हमने दो लाइन का काम कंप्लीट कर लिया है। सो एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ कि अब ये देखने में कैसा लग रहा है। सो भाई साहब देख सकते हो मतलब ये देखने में कुछ ऐसा लग रहा है। अब इसके बाद मैं आपको एक बार इसका ना ऊपर से भी व्यू दिखा देता हूँ कि ऊपर से देखने में ये कैसा लग रहा है। सो यहाँ से मैं इस वाले पहाड़ पे चढ़ने की कोशिश करता हूँ। सो गाइस ऊपर से देखने में यार ये कुछ इस तरीके का लग रहा है, मतलब क्या ही लग रहा है। खैर सेम अभी ऐसे दो लाइन और हम यहाँ पे मतलब कि बनाने वाले हैं एंड उसके बाद तो भाई साहब क्या ही लगेगा। खैर गाइस अब इसके बाद क्या है कि यार हमको पर फार्म के ऊपर एक टीएनटी डुप्लीकेटर भी बनाना होगा, तो वो तो यार हम बिल्कुल लास्ट में बनाएंगे। खैर फिलहाल की बात करें तो इसी तरीके से यार हम यहाँ पर सब में ऐसा बना लेते हैं एंड then यार मैं आपको मिलता हूँ थोड़ी देर में।
One eternity later.
So guys finally almost यार ग्यारह घंटे हो चुके हैं एंड इसके बाद यार हमने भाई साहब इतना कंप्लीट कर दिया। यहाँ पे पूरे में हमने मतलब कि यहाँ पे तीन स्लॉट्स बनाए, एक दो एंड तीन। एंड टोटल की बात करें तो भाई साहब हो चुके हैं ये फोर्टी टू और भाई साहब हम काफ़ी ज़्यादा थक चुके हैं। खैर गाइस यहाँ पे यार ऑलमोस्ट अब नाइन्टी परसेंट काम कंप्लीट हो चुका है एंड यहाँ पर फाइव परसेंट काम वो बचा है। ये है कि हमको यहाँ पर अभी टी एन टी डुप्लीकेटर बनाने हैं एंड then इसके बाद हमको बनाना है कलेक्टिंग सिस्टम। सो गाइस अभी फिलहाल की बात करें तो देख सकते हो भाई साहब देखने में कितना ज़्यादा अमेजिंग लग रहा है, मतलब क्या ही बोलूँ यार।
खैर गाइस वीडियो अभी तक अच्छी लग रही हो, यहाँ तक आ गए हो देखते देखते तो लाइक जरूर कर देना, और चैनल पे पहली बार आ रहे हो तो यार सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को जरूर से ऑल पे कर देना, मतलब हमारी मेहनत वसूल हो जाएगी। और कहीं पे तो क्रीपर फटा है भाई साहब, कहीं यार इसने हमारा कोई फार्म ना तोड़ दिया हो। खैर वो तो यार हम देख ही लेंगे, अगर तोड़ दिया होगा तो रिपेयर कर देंगे, अब क्रीपर का भी क्या ही कर सकते हैं। खैर गाइस लुक देखो यार अब कितना ज़्यादा अमेजिंग लग रहा है। फिलहाल की बात करते हैं यार हम तो काफ़ी ज़्यादा थक भी चुके हैं, लेकिन यार आज मतलब हम इसको कंप्लीट करके ही जाएंगे। तो फिलहाल की बात करें तो मैं जल्दी से चलता हूँ नीचे, एंड अब सबसे पहले यार हम बनाते हैं टीएनटी डुप्लीकेटर। सो गाइज अभी देखो क्रीपर फटने की साउंड आई थी, और देखो ये अगेन भाई साहब क्रीपर क्या करके चला गया, मतलब चाहता क्या है भाई ये क्रीपर, दो बार इसने हमारी चेस्ट तोड़ दी यार, भाई सारा सामान अगेन अगेन बिखर गया यार, क्या करे भाई इसका। सो फाइनली गाइस अब हमको बनाना है टीएनटी डुप्लीकेटर, और उसको बनाने के लिए हमको जो जरूरी चीजें चाहिए वो है सबसे पहले स्लाइम ब्लॉक, एंड उसके बाद चाहिए फैंस, डेड कोरल चाहिए, मतलब हमारे पास कोरल है लेकिन इसको लगाएंगे तो ये डेड कोरल में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड इसके बाद हमें चाहिए डुप्लीकेटर, मतलब कि ये डिटेक्टर रेल, सॉरी मैं डुप्लीकेटर बोल रहा हूँ, डिटेक्टर रेल। एंड इसके बाद आपको चाहिए माइन कार्ट, स्टिकी पिस्टन, मतलब इतने से आपका काम हो जाएगा। तो सबसे पहले देखो यार यहाँ से हमको कैसे करना है, आप अगर एक फार्म पे बनाते हो तो उसका टीएनटी डुप्लीकेटर आपको किस तरीके से बनाना है। तो सबसे पहले आपको क्या है कि यार देखो यहाँ से ना सात ब्लॉक आगे जाना है। सो यहाँ से देखो one two three four five six seven, सात ब्लॉक आगे आने के बाद आपको यहाँ से दस ब्लॉक ऊपर चले जाना है। So one two three four five six seven eight nine ten. अब दस ब्लॉक ऊपर आने के बाद आपको यहाँ पे एक स्लाइम ब्लॉक रखना है, एंड then इसके बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पे आके एक और स्लाइम ब्लॉक रखना है, फिर यहाँ पे एक और स्लाइम ब्लॉक रखना है, एंड then इसके बाद आपको यहाँ पे लगाना है एक फेंस। तो फेंस लगाने के लगता है मेरे को साइड में जाना पड़ेगा थोड़ा, तो यहाँ पे मैं एक ये रख देता हूँ। एंड then इसके बाद आपको यहाँ पे लगाना है फेंस। फेंस लगाने के बाद गाइज आपको क्या है कि ये इसके नीचे जस्ट लगाना है टीएनटी, तो टीएनटी मैं ले लेता हूँ। सो यहाँ पर मैंने ले लिया टीएनटी, एंड then इसके बाद आपको यहाँ पे लगा देनी है टीएनटी, एंड टीएनटी लगाने के बाद आपको टीएनटी के जस्ट साइड में लगा देना है डेड कोरल, मतलब कि कोरल लगाओगे वो डेड कोरल में कन्वर्ट हो जाएगा। सो यहाँ पर लगता है मेरे को एक ब्लॉक फिर से साइड में जाना पड़ेगा। जाए। सो, चलो गाइस ये वाला कोरल लग चुका है, मतलब कि ये कौन सा कोरल था, हॉर्न कोरल, हॉर्न कोरल नहीं लगेगा इस पे, इस पे ये फायर कोरल फैन, मतलब इस तरीके के लगेंगे, ये बबल कोरल, कोरल फैन भी लग जाएगा। एंड थोड़ी देर बाद ये कन्वर्ट हो जाएगा डेड कोरल में, क्योंकि ये पानी से चलते हैं और अगर इनको पानी के बाहर लगाओ तो ये डेड हो जाते हैं, तो that's why यहाँ पर ये डेड कोरल बन गया है। सो अब इसके बाद आपको क्या करना है कि नेक्स्ट काम करना है, अब आपको फैंस के साइड में स्लाइम ब्लॉक लगाना है, फिर स्लाइम ब्लॉक लगाना है, फिर इसके ऊपर आना है इस वाले स्लाइम ब्लॉक पे। अब इसके बाद आपको यहाँ पे लगा देनी है डिटेक्ट डुप्लीकेट डिटेक्टर रेल, मैं बार बार इसको डुप्लीकेटर रेल बोल रहा हूँ। तो यहाँ पे आपको लगाना है डिटेक्टर रेल, एंड then इसके बाद आपको इस वाले स्लाइम ब्लॉक से दो स्लाइम ब्लॉक पीछे जाना है, मतलब कैसे वन टू एंड टू जाने के बाद गाइज आपको क्या करना है कि ये वाला जो है इसको तोड़ देना है। अब यहाँ पे आपको लगा देना है स्टिकी पिस्टन। स्टिकी पिस्टन ऊपर लग गया, इसको मैं एक बार तोड़ देता हूँ। सो यहाँ पे एक मिनट, इसको भी मैं तोड़ता हूँ। एंड यहाँ पे आपको एक स्लाइम ब्लॉक लगाना है एंड then आपको लगा देना है स्टिकी पिस्टन एंड फिर से आपको लगाना है स्लाइम ब्लॉक। स्लाइम ब्लॉक लगाने के बाद गाइज आपका काम कंप्लीट हो जाएगा। आपको क्या करना है कि यहाँ पे रख देनी है माइन कार्ट। माइन कार्ट लगाने के बाद गाइज अब इसको हमको ऑन करने का सिस्टम बनाना है। सो ऑन करने का सिस्टम कुछ इस तरीके से बनेगा। सो सबसे पहले हमको यहाँ पे ब्लॉक लगा देना है एंड इसके बाद हमको सात ब्लॉक आगे जाना है। यहाँ से एक, दो, तीन। सो फाइनली गाइज अब यहाँ पे देखो हमने कितने ब्लॉक लगा लिए थे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सात ब्लॉक हो चुके थे। अब इसके बाद क्या है कि सिंपली हमको यहाँ पे लगा देना है red stone repeater. So repeater आपको कुछ इस तरीके से लगाना है। सबसे पहले इनके मुंह इस तरफ होना चाहिए और इसको बिल्कुल पीछे की तरफ कर देना आपको। सो इसको मैं पीछे तक करना है और यहाँ पे लगाना है आपको टोटल छः। सो यहाँ पे मैं जल्दी से लगा देता हूँ। सो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः लग चुके हैं। अब इसके बाद आपका मतलब आपने इनका मुंह इधर करा था, अब इसके बाद इनका मुंह इधर करना है। सो ऐसे कुछ इस तरीके से और इनको बिल्कुल पीछे की तरफ कर देना है। सो, यहाँ पर मैं इनको बिल्कुल पीछे कर देता हूँ। अब इसके बाद क्या है कि यार इनको ना आपस में वायरिंग से जोड़ देना है। तो गाइस यहाँ पे यार ये वायरिंग करने के बाद हो जाएगा सारा काम कंप्लीट। बस अब हमको यहाँ पे एक रेड स्टोन टॉर्च लगा के इसको एक्टिवेट करना है। सो गाइस यहाँ पे मैं एक बार और चेक करके आया हूँ कि मैंने सही से सब कुछ लगा दिया है या नहीं, मतलब सब कुछ सही लगाया है, बिल्कुल करेक्ट है। बस एक रेड स्टोन लगानी है और इसको तोड़ना है। और लो भाई बन चुका है अपना TNT duplicator. So guys मैं आपको एक बार नीचे से दिखा देता हूँ। हमें पास वाटर भी नहीं है, खैर उस वाले पानी में कूदने की कोशिश करता हूँ पर कूद तो पाया नहीं, खैर कोई नहीं। अब यहाँ पे खड़े होकर आप देखो भाई साहब टीएनटी डुप्लीकेटर अपना, मतलब क्या ही मस्त काम कर रहा है। सो गाइस कुछ इस तरीके से टीएनटी ऊपर से गिरेंगी एंड COBLESTONE की वॉल को तोड़ेंगी, जिससे कि हमको COBLESTONE मिलेगा। मतलब देख सकते हो COBLESTONE टूट टूट के नीचे गिर रहा है। अब यहाँ पे हम बना देंगे वाटर के थ्रू सोर्टिंग सिस्टम। सो यहाँ पर एक टूट गया, रुको मैं इसको देखता हूँ। सो गाइस यहाँ पे यार हमने एक हल्का सा चेंज करा है। अब जैसे कि मैंने आपको बताया था कि आपको फार्म से, इस फार्म से आ, सात ब्लॉक आगे आना है, लेकिन अब क्या है कि यार हमने एक ब्लॉक और बढ़ा दिया है। अब आपको फार्म से आठ ब्लॉक आगे आना है एंड then इसके बाद आपको दस ब्लॉक ऊपर आकर अपना टीएनटी डुप्लीकेटर फार्म बनाया है। तो यहाँ पर यार मैंने अगेन टीएनटी डुप्लीकेटर बना दिया है, मतलब फार्म बोल रहा हूँ, टीएनटी डुप्लीकेटर फार्म, भाई क्या बोल रहा हूँ ये, मतलब ये भाई लगातार पिछले पाँच छः घंटे से खेल रहा हूँ, ये उसका नतीजा है। खैर कोई बात नहीं यार, आप समझ गए होंगे। अब इसके बाद क्या है कि बस सिंपली यार मेरे को इसको एक्टिवेट करना है। सो यहाँ पर मैंने इसको कर दिया एक्टिवेट। अब देखते हैं यार ये नीचे से देखने में कैसा लग रहा है। मतलब सात ब्लॉक आगे बनाया था पहले हमने, लेकिन अब बस इसको आठ कर दिया है। और भाई साहब आप देख सकते हो क्या ही मस्त तरीके से बिल्कुल काम कर रहा है ये। अब इसी तरीके से यार ऊपर से टीएनटी जल के नीचे गिरेंगे, वो टीएनटी COBLESTONE तोड़ेंगे एंड नीचे हम बना देंगे अपना वाटर के थ्रू कलेक्टिंग सिस्टम। एंड भाई साहब अब हमको मिलने वाला है भर भर के COBLESTONE, मतलब कि छह साढ़े छह लाख COBLESTONE पर आवर। और गाइस अब यहाँ पर हम एक सिस्टम भी बनाएंगे। हम क्या है कि इसको ना ऑटोमेटिक ऐसे चलता नहीं रहेगा, हम ना इस पूरी वायरिंग को एक बटन से कनेक्ट कर देंगे और जब भी हमको COBLESTONE चाहिए होगा तो हम उस बटन को दबाएंगे, वेट करेंगे, COBLESTONE लेंगे एंड वापस से इस फार्म को बंद कर देंगे। क्योंकि अगर हम इसको ऑन छोड़ देंगे तो भाई साहब इतना सारा COBLESTONE हो जाएगा ना कि मतलब देश विदेश के लोगों को भी हम COBLESTONE दे सकते हैं, इतना COBLESTONE हो जाएगा। तो इतने COBLESTONE का हम करेंगे कुछ नहीं, तो that's why यार यहाँ पर हम इसको पूरा एक बटन से अटैच कर देंगे। खैर फिलहाल की बात करें तो देखो यार बिल्कुल सही काम कर रहा है ये TNT duplicator.
One eternity later.
So finally guys 14 घंटों की मेहनत के बाद हमने क्या किया यार, बहुत सारे फार्म बना लिए हैं एंड उनके रिपीटर का भी काम कर दिया है और टीएनटी वाला भी लगा दिया। बस यार अब हम सब, हमको सबको मतलब एक में कनेक्ट करना है। तो भाई साहब 14 घंटों की मेहनत के बाद ऑलमोस्ट अपना COBLESTONE FARM बन चुका है। और भाई साहब क्या आप देखने के लिए तैयार हो? 3 2 1 एंड मेरे भाई देखने में कुछ ऐसा लग रहा है। अब उस साइड से हम इसकी वायरिंग स्टार्ट कर रहे हैं और करते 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 यहाँ तक लेके आएंगे। सो भाई साहब इस वाले फार्म में लिटरली शुगर केन फार्म के बाद अगर किसी फार्म में सबसे ज़्यादा मेहनत लगी है ना भाई तो वो है इस फार्म में, क्योंकि इसमें यार हमको बहुत ही ज़्यादा कैलकुलेशन करनी पड़ी है। अगर आप एक या दो फार्म बनाओगे ना भाई तो ईजिली बन जाएंगे और इतना COBLESTONE मिल जाएगा आपको, मतलब आपके लिए बहुत होगा, क्योंकि एक मिनट में 4 स्टैक एक फार्म से मिल जाता है। तो अगर आप दो फार्म भी बनाओगे ना तो आपके लिए बहुत होगा। लेकिन हमको तो यार WORLD RECORD बनाना है, तो इसलिए यार हमने इतने सारे फार्म बनाए हैं। खैर फिलहाल की बात करें तो यार अब देखो हम चलते हैं बाकी का काम करने।
Much, much, much later.
Finally guys अब यहाँ पर यार हमारे साथ एक सीन भी हो गया था, वो तो यार मैं आपको बाद में एक्सप्लेन करूंगा। खैर पहले यार मैं सारे यहाँ पर टीएनटी चला देता हूँ। और भाई साहब मतलब बहुत ही ज़्यादा गलत सीन हो गया यार हमारे साथ, क्या ही बोलूँ। खैर अब यहाँ पर मैं इसको टॉर्च लगा के बंद करता हूँ। और फाइनली यार सारे टीएनटी जो हैं वो चलने लगे हैं। और गाइज अब मैं आपको बताता हूँ कि फाइनली यार हमारे साथ हुआ क्या। अब देखो हमने क्या किया ना, सबसे पहले हमने मतलब कि यहाँ से और बिल्कुल लास्ट तक सबको यार एक ही वायरिंग से अटैच कर दिया था। लेकिन यार हुआ कि कुछ ऐसा कि ये जो वायरिंग है ना मतलब ये काम ही नहीं कर रही थी। अब इसके बाद हमने सारी चीज़ें करके देखी और हमको ये पता चला कि हमको ना इनको एक एक करके ऑन करना पड़ेगा। और भाई साहब इस चीज़ में मतलब कि हमें काफ़ी ज़्यादा टाइम लगेगा, पर खैर दिक्कत वाली कोई बात नहीं, हम कुछ ना कुछ जुगाड़ करके इसको कर ही देंगे, ठीक। खैर फिलहाल की बात करें तो देखो हमने सबको एक एक करके ऑन कर दिया है और अभी हमको इसको पूरे को ऑन करने में लगे हैं 20 मिनट। तो अब हमको ये देखना है कि 20 मिनट में हमको कितना COBLESTONE मिला है। और भाई आधे से ज़्यादा तो होपर में अटक रखा होगा मेरे हिसाब से तो। खैर गाइज फिलहाल की बात करें तो देखो यार हमने जो इसका सोर्टिंग सिस्टम है ना वो कुछ इस तरीके से बनाया है, मतलब कि सेम यार जैसे अपना शुगर केन फार्म का बनाया है, जैसे पंपकिन फार्म का बनाया है, ऐसे ही यार हमने इसका बना दिया है। अब हर 7 फ्लोर के बाद हमने 8वीं लेयर जो होती है उसको तोड़ के फिर यहाँ पे सात लेयर बना दिए, फिर आठवीं को तोड़ के फिर सात बना दिए। आपको पता होगा कि जो पानी है ना वो आठ आठ ब्लॉक तक फ्लो होता है और अगर आप आठवां ब्लॉक तोड़ दो तो वो आगे के आठ ब्लॉक पे फ्लो होता है। तो इसी तरीके से हमने हर आ, हर फ्लोर का आठवां ब्लॉक तोड़ा, जिससे कि क्या हुआ कि वो आगे आठ ब्लॉक फ्लो हुआ। फिर इसी तरीके से यार हमने आगे तक फ्लो कर दिया। और भाई साहब इसमें यार बहुत ही ज़्यादा मेहनत लग गई यार, लिटरली भाई साहब, मतलब मैं तो यार बहुत ही ज़्यादा थक गया हूँ। ऑलमोस्ट यार हमें पंद्रह से सोलह घंटे हो चुके हैं, मतलब बीच में यार हमने गैप भी लिया था भाई साहब, मतलब एल लग गए भाई साहब यार, क्या ही बोलूँ। खैर गाइस इसमें यार काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगी है। खैर इसके बाद क्या है कि यार हमने यहाँ पे इसका सॉर्टिंग सिस्टम कुछ इस तरीके से बनाया, तीन सोल सैंड लगा के हमने क्या है कि पानी को ऊपर तक ले आए। एंड ऊपर आने के बाद ये देखो भाई साहब कितना सारा COBBLESTONE यहाँ पे अटका पड़ा है और धीरे धीरे चेस्ट मारा है। और भाई साहब ये वाली चेस्ट जो है अपनी फुल हो चुकी है। और बाकी यार मतलब ये देख सकते हो ये चेस्ट अभी फुल हो रही है। अब आपको पता होगा कि होपर क्या है कि यार काफ़ी ज़्यादा स्लो काम करता है, तो इसलिए यार ये यहाँ पे ऐसा हो रहा है। खैर गाइज अब यार हमको मिलने वाले हैं छः लाख पैंतालीस या कुछ ऐसे, मतलब छः साढ़े छः लाख के आसपास COBBLESTONE पर आवर। और मेरे को समझ में आ रहा है कि एक इतने COBBLESTONE का हम करेंगे क्या, मतलब बस हम इसको एक घंटा भी ऑन रखेंगे ना भाई तो हमारा बहुत ही सारा इतना COBBLESTONE मिल जाएगा, इतना COBBLESTONE मिल जाएगा कि हम इसको वापस ऑन करने की ज़रूरत नहीं है। सो गाइज ये यार अपना मेगा COBBLESTONE FARM, वर्ल्ड का सबसे बड़ा COBBLESTONE FARM. सो गाइज कैसे लगी यार आपको आज की ये वाली वीडियो, मतलब वीडियो अच्छी लगी हो ना तो ज़रूर से एक लाइक कर देना, मतलब कर ही देना यार लाइक, बहुत मेहनत लगी यार सच्ची, इसमें काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगी है, तो भाई कर देना यार ज़रूर से लाइक। चैनल पे पहली बार आए तो यार सब्सक्राइब करके उस बेल के आइकन को ज़रूर से ऑल पे कर देना। एंड हाँ गाइस शेयर कर देना इस वाली कमाल की वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जो भी minecraft खेलते हैं, मतलब उन्हें भी पता चलना चाहिए कि हमने भाई साहब इतना तगड़ा COBBLESTONE FARM बनाया है, तो ज़रूर से शेयर करना उनके साथ और बेल आइकन ऑल पे कर देना। एंड हाँ गाइज Instagram पे फॉलो कर सकते हो मेरे को। सो गाइज मैं मिलता हूँ आप सभी को फिर से एक और न्यू धमाकेदार minecraft सर्वाइवल सीरीज के पार्ट के साथ। तब तक के लिए आप ये हल्का सा छोटा सा टाइम लैप्स देखो। पीस।
Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now.